नमस्कार, मेरा नाम संदीप सेनगुप्ता और ये Electric vehicles Hindi. इस चैनल में हमने पहले भी आपको वन इलेक्ट्रिक के Kridn मोटरसाइकिल के बारे में बताया है। उसके लॉन्च होने के बाद भी और उसके बाद उसको टेस्ट राइड करने के बाद भी आपको उसके बारे में सारी डिटेल्स दी थी। उसी मोटरसाइकिल के बारे में एक बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट अभी निकल के आई है, जिसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। Kridn मोटरसाइकिल ये बिल्कुल एक कम्यूटर पेट्रोल व्हीकल की तरह दिखती है, पेट्रोल मोटरसाइकिल की तरह। इसमें है 3 किलोवाट की BLDC hub motor और इसकी जो बैटरी है लिथियम आयन बैटरी, वो 3 किलोवाट आवर की है। बैटरी वाटरप्रूफ है। मोटरसाइकिल को अगर आप उसके टॉप स्पीड में चलाते हैं जो कि है 95 किलोमीटर पर आवर, तो आपको 80 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। लेकिन यदि आप मोटरसाइकिल को 40 टू 50 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार में चलाते हैं तो आपको 120 किलोमीटर की रेंज मिल सकती है। इसकी बैटरी को चार्ज होने में 4 से 5 घंटे लगते हैं। वाटरप्रूफ बैटरी है, 2 साल के वारंटी के साथ आती है। उसके अलावा इसमें और भी फीचर्स हैं जैसे ट्यूबलेस टायर्स, डिस्क ब्रेक्स और अभी तो कंपनी ने मोटरसाइकिल में LED headlights भी इंस्टॉल किए हैं। हमारी Electric vehicles टीम ने इसको टेस्ट राइड पे भी लेके गए और उनका एक्सपीरियंस काफी अच्छा था। हाईवे वगैरह में भी कोई दिक्कत नहीं आई, चला के अच्छा लगा। करंटली मोटरसाइकिल की डीलरशिप और अवेलेबिलिटी के बारे में हम आपको बताते हैं। ये उपलब्ध है इन राज्यों में: हैदराबाद, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश के भोपाल इलाके में ये पाई जाती है, दिल्ली, महाराष्ट्र में आपको थाने और पुणे में मिल जाएगी, राजस्थान के जयपुर और बेवार इलाके में आपको मिलेगी और केरला। इसकी जो ऑन रोड प्राइस है वो आपको 1.5 लाख तक पड़ेगी। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि कंपनी अभी भी फेम टू सब्सिडी के लिए एलिजिबल नहीं हो पाई है। हालांकि ये मेड इन इंडिया मोटरसाइकिल अपने आप को बोल रही है, पर इनका अभी जो 80% ही सिर्फ वो मेड इन इंडिया हो पाए हैं। इनका दावा है कि इस साल के अंत तक वो 100% मेड इन इंडिया बनने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसा हो जाए तो सब्सिडी जरूर मिलेगी। बिना सब्सिडी के 1.5 लाख थोड़ी महंगी लगती है। तो ये तो थी इस मोटरसाइकिल के विषय में आपको एक समरी जिसको हमने पहले भी कवर किया हुआ है। अब आपको अपडेट देते हैं जो न्यूज अभी निकल के आई है। भारत के अलावा हमारे मोटरसाइकिल्स की एक बहुत बड़ी मार्केट है अफ्रीका। TVS और बजाज, वहाँ उनकी भी बहुत सेल्स होती है। तो One Electric पहली ऐसी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल कंपनी बन चुकी है जो अपनी मोटरसाइकिल को अफ्रीका में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अफ्रीकन मार्केट में वो Kenya में वो अपनी मोटरसाइकिल्स को ऑलरेडी लॉन्च कर चुके हैं और इस साल के अंदर 4 और नए देश में, अफ्रीका के देश में वो अपनी मोटरसाइकिल्स बेचना चाहते हैं। और उनका प्लान है कि अगले साल तक वो साउथ अमेरिका और यूरोप में भी अपने मोटरसाइकिल्स को बेच सके। तो ये तो थी न्यूज़। अब इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? मेरे मन में कौतूहल उठा कि इंडिया में आप मोटरसाइकिल अपना नहीं बेच के आप बाहर एक्सपोर्ट क्यों कर रहे हैं? भारत में ऑलरेडी अगर आप इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के बारे में बात करते हैं तो मोटरसाइकिल्स की जो ऑप्शन है वो स्कूटर्स के हिसाब से बहुत कम है। ज़्यादातर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स हमको स्कूटर ही मिलते हैं, मोटरसाइकिल है ही कितने, बहुत कम है। तो ऐसे हालत में एक अच्छी मोटरसाइकिल है ये, तो क्यों भारत के सभी राज्य में उनको उपलब्ध नहीं करा के पहले प्रायोरिटी आप एक्सपोर्ट करने में दे रहे हैं? ये सवाल मेरे मन में आया, तो मैंने थोड़ा और रिसर्च किया इसके बारे में। तो मुझे उनके कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव गौरव उप्पल के दो स्टेटमेंट्स मिले। प्रेस में भी उन्हें यही सवाल किया गया था। इनफैक्ट मैंने कंपनी को एक ईमेल भी लिखा था, कल रात ही लिखा, अभी तक तो कोई रिप्लाई आया नहीं। तो उनको यही सवाल किया गया था कि आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं और भारत में अभी आपकी प्रेजेंस क्या है? तो उन्होंने कहा था कि भारत में अभी हम 6 राज्यों में 25 डीलरशिप के साथ अभी हम है एस्टेब्लिश्ड, और अभी हमारा कोई प्लान नहीं है इसको एक्सपेंड करने का भारत में। उनका कहना है कि अभी वो कंसंट्रेट करना चाहते हैं B2B, B2C और एक्सपोर्ट करने में अफ्रीका और जैसे मैंने बताया साउथ अमेरिका और आगे जाके यूरोप। तो उनका कारण क्या है ये करने का? तो पहले उन्होंने कहा कि उनको उनके मोटरसाइकिल के लिए बाहर देशों में ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है भारत की तुलना में, और दूसरा उनका मानना है कि अगर उनका एक अच्छा ग्लोबल प्रेजेंस हो एज ए कंपनी ग्रो करने में और ज़्यादा सुविधा मिलेगी, अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी। तो यही है news और यही है उसके बारे में अपडेट्स हमारे तरफ से। आप बताइए आप क्या सोचते हैं? मुझे ऐसा लगता है कि 1.5 लाख रुपया थोड़ा ज़्यादा है। अगर सब्सिडी के लिए कंपनी एलिजिबल हो जाए तो उनको एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा इंडिया से भी। अभी भी 1.5 लाख में भी उनको रिस्पॉन्स मिलेगा।
कंपनी ने मेरे मेल का रिप्लाई किया है, ये आप अपने स्क्रीन में देख सकते हैं।
तो आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे वीडियोस लेके फिर से मुलाकात होगी। संकल्प करें, विद्युत चुने।